ओम शांति। मीठे बच्चे, आधा कल्प से जो पांच विकारों की बीमारियां लगी हुई थी, वह अब छूटी की छूटी, इसलिए अपार खुशी में रहना है। प्रश्न है, तुम बच्चों को अब कौन सी एक हॉबी अर्थात शौक रखना है? किन बातों से तुम्हारा ताल्लुक नहीं? उत्तर है, एक बाप से पूरा वर्षा लेने की हॉबी रखनी है। मनुष्यों को तो अनेक प्रकार की हॉबीज होती हैं, तुम्हें वह सब छोड़ देनी है। तुम ईश्वर के बच्चे बने हो, बाप के साथ वापस जाना है, इसलिए इस शरीर से ताल्लुक रखने वाली सब बातों को भूल जाना है। पेट को दो रोटी खिलानी है और बुद्धि नई दुनिया से लगानी है। गीत बजा है, जिसका साथी है भगवान, उसका क्या करेगा आंधी और तूफान। धारणा के लिए मुख्य सार, विजय माला में आने के लिए मम्मा बाबा के समान सर्विस करनी है। मुरली धारण कर फिर सुनानी है। चलन बड़ी रॉयल रखनी है। दूसरा है, अपनी विशाल बुद्धि से इस बेहद ड्रामा को जान अपार खुशी में रहना है। तूफानों से डरना नहीं है। ज्ञान मंथन से बुद्धि को भरपूर रखना है। वरदान, विपरीत भावनाओं को समाप्त कर अव्यक्त स्थिति का अनुभव करने वाले सद्भावना संपन्न भव। जीवन में उड़ती कला व गिरती कला का आधार दो बातें हैं, भावना और भाव। सर्व के प्रति कल्याण की भावना, स्नेह सहयोग देने की भावना, हिम्मत उल्लास बढ़ाने की भावना, आत्मिक स्वरूप की भावना या अपनेपन की भावना ही सद्भावना है। ऐसी भावना वाले ही अव्यक्त स्थिति में स्थित हो सकते हैं। अगर इनके विपरीत भावना है तो व्यक्त भाव अपनी तरफ आकर्षित करता है। किसी भी विघ्न का मूल कारण ये विपरीत भावनाएं हैं। स्लोगन है, सर्वशक्तिवान बाप जिसके साथ है, माया उसके सामने पेपर टाइगर है।
लवलीन स्थिति का अनुभव करो। जिससे प्यार होता है उसको जो अच्छा लगता है वही किया जाता है। तो बाप को बच्चों का अपसेट होना अच्छा नहीं लगता, इसलिए कभी भी यह नहीं कहो कि क्या करें, बात ही ऐसी थी इसलिए अपसेट हो गए। अगर बात बात अपसेट की आती भी है तो आप अपनी स्थिति अपसेट नहीं करना। अच्छा, ओम शांति।